A legend of the Northland. तो ये जो पोएम है a legend of the Northland, ये बेसिकली एक बैलेड है। बैलेड यानी किसी भी स्टोरी को छोटे छोटे स्टैंजास में लिखना, यानी पोएम के रूप में लिखना, उसे ही बैलेड कहते हैं। ओके, तो इस पोएम को शुरू करने से पहले सबके दिमाग में एक डाउट आता है कि लेजेंड क्या होता है। लेजेंड का मतलब होता है कि हिस्टोरिकल स्टोरी, यानी कि एक बहुत ही पुरानी स्टोरी जिसे जनरेशन टू जनरेशन सुनाया जाता है। तो एक बहुत ही पुरानी स्टोरी जिसे हम अपने दादा परदादा से सुनते आए हैं, तो इस टाइप की स्टोरीज़ को लेजेंड कहते हैं। तो इस पोएम में जो हमारी स्टोरी है वो एक नॉर्थलैंड के एक एरिया के बारे में है और वो एरिया जो है वो बहुत ही करीब है नॉर्थ पोल के। और इस पोएम को लिखने वाले जो पोएट है उनका नाम है फोब कैरी। तो चलो बिना बकवास के पोएम का एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। तो फर्स्ट स्टैंजा का एक्सप्लेनेशन कुछ ऐसे है कि नॉर्थ पोल में जो रीजियंस है, यानी कि जो नॉर्थ लैंड है, वहाँ पर दिन जो है वो बहुत ही छोटा होता है। क्यों छोटा होता है? Because of its position, अपने पोजीशन की वजह से, क्योंकि वहाँ पर सन की जो रेज है, सन की जो लाइट है वो बहुत कम पहुँचती है। जब इन एरियाज में विंटर सीजन आता है तब वहाँ पर जो रात होती है वो बहुत ही बड़ी होती है। ओके, एंड जो डे टाइम होता है वो बहुत ही छोटा होता है। तो लाइन फोर में दे जो है वो रेफर करता है वहाँ के रहने वाले लोगों को। तो पोएट जो है वो कहते हैं कि वहाँ की जो रात होती है वो बहुत ही लंबी होती है, बहुत बड़ी होती है। तो लोग जो है वो उतने बड़े रातों तक सो नहीं पाते हैं, यानी कि कहने का मतलब यह है कि इतना ज़्यादा रात होता है कि वो सोने जाते हैं और सोते सोते उनको कुछ घंटे बीत जाते हैं और जब वो सोकर उठते हैं तो वो देखते हैं कि अभी भी रात का ही वक्त है। ओवरऑल जो पोएट है वो कहना चाहते हैं कि वहाँ पर जो रात होती है वो बहुत ही ज़्यादा बड़ी होती है। तो स्टैंजा टू का एक्सप्लेनेशन कुछ ऐसे है कि जो नॉर्थ लैंड वाला रीजियंस है वहाँ पर बहुत ही सीवियर कोल्ड होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा ही बहुत सीवियर ठंड पड़ती है वहाँ पर। तो वो एक स्नोई रीजियन है। तो वहाँ पर रेंडियर नाम का एक एनिमल पाया जाता है पोलर रीजन में। तो पीपल जो होते हैं वो क्या करते हैं कि रेंडियर को स्लेजेस से बांध देते हैं, फिर रेंडियर जो है वो स्लेजेस को पुल करते हैं, तो लोग उसे ट्रांसपोर्टेशन के रूप में यूज़ करते हैं। तो पोइट हमसे कहते हैं कि वहाँ पर जो बच्चे होते हैं वो सभी एक छोटे भालू के बच्चे की तरह दिखते हैं। तो पोइट ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि वो लोग क्लोथ्स पहनते हैं जो कि फ़र से बना होता है, तो वो क्लोथ्स को देखकर ऐसा लगता है कि वो किसी भालू का स्किन है, इसलिए पोएट ऐसा कह रहे हैं। तो थर्ड स्टैंजा का एक्सप्लेनेशन कुछ ऐसे है। तो फर्स्ट लाइन में देखो कि दे जो है वो पेरेंट्स और एल्डर्स को रेफर किया गया है और देम जो है वो चिल्ड्रंस या फिर यंगर जनरेशन्स को रेफर किया गया है।
तो एल्डर्स जो होते हैं नॉर्थलैंड के, वो एक बहुत ही स्ट्रेंज और इंटरेस्टिंग स्टोरी अपने यंगर जनरेशन्स को सुनाते हैं। तो इस पर जो पोएट है वो कहते हैं कि उनको नहीं लगता कि ये स्टोरी जो है वो सही है, ये स्टोरी ट्रू है। फिर भी वो कहते हैं कि अगर वो ये स्टोरी अपने रीडर्स को सुनाए तो ये स्टोरी को सुनकर उन्हें इससे कुछ लेसन ज़रूर मिलेगा। तो इस स्टोरी में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट मैसेज है। तो स्टैंजा फोर का explanation है कि तो ये स्टोरी सेंट पीटर के बारे में है। जब सेंट पीटर इस वर्ल्ड में रहा करते थे तो वो पूरे वर्ल्ड में घूम घूम कर लोगों को रिलीजियस लेक्चर दिया करते थे, जैसे कि दूसरे सेंट जो होते हैं वो देते हैं। तभी उनके साथ एक इंसिडेंट होता है। तो स्टैंजा फाइव में देखो एक वर्ड है हर्थ। हर्थ एक फायर प्लेस होता है जहाँ पर कुकिंग किया जाता है। तो स्टैंजा फाइव का explanation कुछ ऐसे है, सेंट पीटर पूरे वर्ल्ड में घूम घूम कर लोगों को रिलीजियस लेक्चर दिया करते थे। तो वो एक दिन एक कॉटेज के दरवाजे के सामने पहुंचते हैं जहां पर एक छोटी सी वुमेन केक बना रही थी और वो केक जो है वो अपने फायर प्लेस में बना रही थी। तो स्टैंजा सिक्स का explanation कुछ ऐसे है कि चूंकि सेंट पीटर ने पूरे दिन कुछ नहीं खाया था इसलिए उन्हें बहुत तेज भूख लगी थी और वो वीक भी फील कर रहे थे। तो वो उस वुमेन के पास जाते हैं जो केक बना रही थी और उसने पहले से बहुत सारे केक बनाकर रखे हुए थे। तो वो जाकर उन केक्स में से एक केक अपने लिए मांगते हैं। तो स्टैंजा सेवन का explanation कुछ ऐसे है कि जो वुमेन थी वो बहुत ज़्यादा ही सेल्फिश थी और वो अपनी चीज़ों को दूसरे के साथ शेयर नहीं करना चाहती थी। तो उसने अपने बनाए हुए केक्स में से एक भी केक सेंट पीटर को नहीं दिया, बल्कि उसने क्या किया, उसने एक बहुत ही छोटा सा केक सेंट पीटर के लिए बनाया। पर जब उसने उस केक को बेक होने के लिए रखा, पकने के लिए रखा, तब उसने उसकी तरफ देखा और सोचा कि ये केक तो बहुत ही बड़ा है और मैं इसे दूसरों को दे नहीं सकती। स्टैंजा एट का explanation कुछ ऐसे है कि जो लालची वुमेन थी उसने सोचा कि ये केक बहुत ही बड़ा है और मैं इसे दूसरों को दे नहीं सकती। तो उसने क्या किया, उसने एक और छोटा सा केक बनाना शुरू कर दिया और जब उसने उस केक को बना लिया तो उसने देखा कि ये केक भी तो पहले वाले केक की तरह ही बड़ा है और फिर से वो इस छोटे से केक को भी सेंट पीटर को देना नहीं चाहती थी। स्टैंजा नाइन का explanation कुछ ऐसे है कि अब तीसरी बार उस लेडी ने एक बहुत ही छोटा सा एक स्मॉल अमाउंट में आटे का डो लिया और फिर उसने उसे रोल किया। तो पोएट हमें बताते हैं कि वो जो आटे का डो था वो बहुत ज़्यादा ही छोटा था और वो इतना छोटा था कि वो उसे ठीक तरह से रोल भी नहीं कर पा रही थी। तो उसने बहुत ही मुश्किल से उस डो को रोल किया और फिर उसे पकने के लिए रख दिया। लेकिन वो इतना लालची थी कि उसने उस छोटे से केक को भी सेंट पीटर को नहीं दिया। स्टैंजा टेन। तो स्टैंजा टेन में वो लेडी जो है वो रीज़न बताती है। वो कहती है कि जब मैं अपने केक्स को खाने जाती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि ये सारे केक बहुत ही छोटे हैं, लेकिन मैं जब इसे दूसरों को देने जाती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि ये केक बहुत ही बड़े हैं जिसे मैं दूसरों को दे नहीं सकती। तो वो क्या करती है, वो सारे केक्स को उठाकर अपने किचन के सेल्फ में रख देती है और एक भी केक वो सेंट पीटर को नहीं देती है। स्टैंजा इलेवन का एक्सप्लेनेशन कुछ ऐसे है कि जो सेंट पीटर थे वो बहुत ज़्यादा ही गुस्सा हो जाते हैं, उन्हें बहुत तेज़ भूख लगी थी और वो वीक भी फील कर रहे थे, लेकिन उस लालची वुमेन ने उन्हें एक छोटा सा भी केक नहीं दिया और इस बिहेवियर की वजह से वो बहुत ज़्यादा ही गुस्सा हो जाते हैं उस ग्रेडी वुमेन के ऊपर। तो स्टैंजा ट्वेल्व का एक्सप्लेनेशन कुछ ऐसे है कि सेंट पीटर जो है वो बहुत ज़्यादा ही गुस्सा हो गए थे और वो उस वुमेन को श्राप देते हैं और कहते हैं कि तुम बहुत ज़्यादा ही लालची हो, तुम्हें एक इंसान बनकर जीने का कोई हक नहीं है, तुम्हें भगवान ने फूड दिया है, शेल्टर दिया है, फायर दिया है ताकि तुम खुद को वार्म रख सको, लेकिन तुम इससे बहुत ज़्यादा ही सेल्फिश हो गई हो क्योंकि तुम्हारे पास ये सभी रिसोर्सेस हैं, तुम इसे किसी और के साथ बांटना भी नहीं चाहती हो। तो स्टैंजा थर्टीन का एक्सप्लेनेशन कुछ ऐसे है कि सेंट पीटर जो है वो उस वुमेन को श्राप देते हुए कहते हैं कि तुम एक चिड़िया बन जाओगी क्योंकि तुम्हें एक ह्यूमन बनकर जीने का कोई हक नहीं है, तुम एक चिड़िया बन जाओगी और जैसे चिड़िया लोग अपना घोंसला खुद से बनाती है तुम वैसे ही अपना घोंसला बनाओगी। पूरे दिन काम करके तुम अपने लिए बहुत ही कम खाना जमा कर पाओगी और तुम अपने लिए एक छोटा सा घोंसला बनाओगी जैसे कि चिड़िया लोग बनाती है खुद के रहने के लिए। स्टैंजा फोर्टीन का एक्सप्लेनेशन कुछ ऐसे है कि जैसे ही सेंट पीटर उस वुमेन को श्राप देते हैं उस वुमेन को अपने बारे में बोलने का एक भी चांस नहीं मिलता और वो तुरंत एक चिड़िया बन जाती है और वो उड़कर चिमनी के बाहर से निकल जाती है। तो सेंट पीटर के श्राप ने उस वुमेन को एक चिड़िया बना दिया था। तो स्टैंजा फिफ्टीन का एक्सप्लेनेशन कुछ ऐसे है कि जैसे ही वो वुमेन एक चिड़िया बनती है तो उसके सर पर एक रेड कलर का कैप आ जाता है और वो कैप जो है वो उसकी तरह दिखने वाले सभी चिड़ियों के ऊपर था और उस वुमेन का जो बाकी का कपड़ा था वो सभी जल गया था और उसका जो शरीर है वो पूरा काला हो गया था एक कोयले की तरह। तो स्टैंजा सिक्सटीन का एक्सप्लेनेशन कुछ ऐसे है कि उस कंट्री साइड में रहने वाले जो लोग थे, इवन the small children जो स्कूल जाया करते थे, वो सभी उस चिड़िया को देखा करते थे जो कि लकड़ियों के ऊपर बैठा करती थी और वो चिड़िया पूरे दिन आसपास देखा करती थी, घूरती रहती थी और फिर वो लकड़ियों में अपना बिक जो है वो मार मार कर, अपना चोंच मार मार कर वहाँ से अपना खाना कलेक्ट किया करती थी। और जब भी कोई बच्चा इस चिड़िया को देखा करता था तो उसके जो एल्डर्स थे वो उसे ये स्टोरी सुनाया करते थे कि ये चिड़िया एक टाइम पर वोमेन थी जो बहुत ज़्यादा ही सेल्फिश थी और उसे सेंट पीटर ने श्राप देकर एक चिड़िया बना दिया है। तो इस स्टोरी से हमें एक सीख मिलती है कि हमें लालची नहीं होना चाहिए।